इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि आप sharechat app पर किसी को block kaise kar सकते हैं। तो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए friends आपको चले जाना होगा अपने sharechat app में। उसके बाद दोस्तों देखिए मैं आपको सबसे पहले समझा देता हूँ कि आप जो है अपने फॉलो किए हुए यूजर को कैसे block कर सकते हैं। तो अगर आप अपने फॉलोइंग को block करना चाहते हैं तो उसके लिए ऊपर आपको यहाँ प्रोफाइल आइकॉन पर क्लिक करना है, उसके बाद फॉलोइंग पर क्लिक करना है। आपने जितने लोगों को फॉलो कर रखा होगा वो सारे का अकाउंट यहाँ पर आ जाएगा। अब दोस्तों आपको जिसको भी block करना है तो block करने के लिए आपको उसके अकाउंट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद उसका अकाउंट यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब friends ऊपर आपको यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करना है और उसके बाद नीचे आपको यहाँ ब्लॉक यूजर का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको बताया जाएगा कि अगर आप इसे block कर देते हैं तो, तो फिर इससे इससे क्या होगा। तो दोस्तों देखिए अगर आप sharechat app पर किसी को block कर देते हैं तो, तो दोस्तों इससे ये होता है कि वो जो है आपको कभी भी फॉलो नहीं कर पाएगा और दोस्तों ना ही वो आपके जो है sharechat app के पोस्ट को देख पाएगा और, और ना ही वो आपके sharechat अकाउंट के प्राइवेसी को देख पाएगा। तो अब अगर आपको block करना है तो आप यहाँ block पर क्लिक करिए, उसके बाद वो block हो जाएगा। और दोस्तों block हो जाने के बाद आप भी जो है उसके अकाउंट को नहीं देख पाएंगे और फिर उसने जो है क्या क्या पोस्ट डाल रखा है वो सब भी जो है आप नहीं देख पाएंगे। तो इस तरीके से आप जो है sharechat app में किसी को block कर सकते हैं। अगर यहाँ पर वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।